जैहिन वंदे मातरम आपको बता दे कि आज पीएम मोदी ने 130 करोड़ लोगों की भावनाओ का माल रखते हुए फ्रेंस कॉंफेंस में क्या कहा मोदी जी ने क्या कहा उसको हम बाद में बताएंगे सबसे पहले शेहिद हुए चोहनों को संदाज जिली देते है क्या क्या के जी देते है बता दे दोस्तों पीम मोदी ने अतंकी संगठनों को चेतामनी दी है कि उन्हों वे बहुत बड़ी गल्ती कर चुके हैं और सैना को खुली छूट दे दी है कि वो कोई भी कारवाई अपने तरीके से कर सकते है पीम मोदी ने बोल दिया है कि इसका बदला लिया जाएगा और पूरा देश एक साथ है और पूरा देश जीतने के लिए लड़ेगा पीम मोदी ने इस पस्त बोल दिया है और पीम मोदी ने कहा है कि वो पाकिस्तान को अलग थलग कर देंगे हिंदुस्तान उससे डरने वाला नहीं है मोधी जी ने कहा है कि देश पाकिस्तान को मुँ तोड जवाब देगा और रूस और अमेरिका ने भी भारत का साथ देने को कहा है और हमारा देश किसी से डरने वाला नहीं है और भारत ने पाकिस्तान से मोस्ट फारवर्ड नैशनल का दर्जा भी ले लिया है ये मोदी सरकार का बहुत ही सक्त कदम उठाया गया है और 130 करोड भारतियों का मान आज मोदी जी ने रखा है जैहिन पंदे मातरम मोदी लाओ देश बचाओ वीडियो को जादे से जादा शेर कीजिए और उन पाकिस्तानियों को दिखा दो के तेश की 130 करोड जनता मोदी जी के साथ है जैहिन पंदे मातरम हेलो फ्रेंड्स मेरे चनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन को दबाएं